नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे दोहे और उसके अर्थ समझेंगे। तो पहले हम सारे दोहे पढ़ लेते हैं, इसके बाद फिर हम इनके अर्थ समझेंगे। इसमें बहुत डिफरेंट डिफरेंट कवि के दोहे हैं। तो पहले हम कबीर दास जी के दोहे पढ़ते हैं। काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी, बहुर करेगा कब। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, और इनको शीतल करे आपहु शीतल होए। इसके बाद है तुलसीदास जी के। मुखिया मुख सो चाहिए खान पान को एक, पाले पोसे सकल अंग तुलसी सहित विवेक। आवत ही हर्षे नहीं नैनन नहीं स्नेह, तुलसी वहाँ न जाए कंचन बरसे मेह। इसके बाद है तिरुवल्लुवर के, ये दक्षिण भारत के कवि हैं। उचित समय की वृष्टि से जीवित है संसार, मानी जाती है तभी वृष्टि अमृत की धार। हमने अनुसंधान से जितने पाए तत्व, उनमें कोई सत्य सम पाता नहीं महत्व। इसके बाद कुछ संकलित दोहे हैं। विद्यम धन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन। करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, रस्सी आवत जात ते सिल पर परत निशान। तो चलिए अभी हमने दोहे पढ़ लिए हैं, अब हम एक एक दोहे के अर्थ समझेंगे। तो पहला जो कबीरदास जी का जो दोहा है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करेगा कब। तो इसका अर्थ है, तो ये ये दोहे जो होते हैं बच्चों, ये बहुत ही शिक्षाप्रद होते हैं। इनका महत्व जितना प्राचीन काल में था उतना आज भी है। ये बहुत ही प्रासंगिक है उनका महत्व। तो इसका अर्थ पहले दोहे का है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में प्रलय होएगी बहुरी करेगा कब। मतलब समय अनमोल है, इसे व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए। जो कार्य कल करना है उसे आज ही कर लेना चाहिए, जो आज करना है उसे अभी कर लेना चाहिए, क्योंकि समय का कुछ पता नहीं, पल भर में प्रलय अर्थात मृत्यु भी आ सकती है और कार्य अधूरा छूट सकता है। इसके बाद फिर दूसरा दोहा क्या है, ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, और उनको शीतल करे आपहु शीतल होए। तो इस दोहे का अर्थ है दूसरा वाला, ये कबीरदास जी का ही दोहा है कि हमें ऐसी वाणी यानी कि ऐसा अपनी बात, ऐसे शब्द बोलना चाहिए जिससे मन का अहंकार मिट जाए। वा, मीठी वाणी दूसरों को तो सुख देती ही है और बोलने वाले को भी शांति देती है।
फिर तीसरे दोहे का अर्थ है, जो तुलसीदास का है, मुखिया मुख सो चाहिए खान पान को एक, पीले प, पाले पोसे सकल अंग तुलसी सहित विवेक। तो अब इसका अर्थ है, गाँव या देश के प्रधान यानी कि मुखिया को मुख के समान होना चाहिए। जैसे मुख खाता है, मुख मतलब माउथ, पर उससे शरीर के हर अंग का पालन पोषण आवश्यकता अनुसार सही होता रहता है। इसी प्रकार मुखिया को भी अपने गाँव या देश के प्रत्येक व्यक्ति को उसकी आवश्यकता के अनुसार देना चाहिए। यानी कि जिस प्रकार हम मुख से खाना भोजन ग्रहण करते हैं और शरीर के सभी अंगों को उसका पोषण तत्व मिल जाता है, उसी प्रकार जो गाँव का हेड हो, मुखिया हो, प्रधान हो, उसे सभी की आवश्यकताओं का ध्यान रखते हुए कार्य करना चाहिए। इसके बाद फिर नेक्स्ट चौथा दोहा है, आवत ही हर्षे नहीं नैनन नहीं सने, तुलसी वहाँ न जाइए कंचन बरसी में। हर्षे मतलब खुशी होना, नैनन मीन्स आँखें और कंचन मीन्स होता है गोल्ड। तो इसका अर्थ है कि हमारे पहुँचने पर जिनके हृदय में खुशी और आँखों में प्यार ना छलके, वह धनवान हो चाहे उसके घर सोने की वर्षा हो रही हो, हमें वहाँ पे नहीं जाना चाहिए। यानी कहने का तात्पर्य है कि जहाँ पे हमें, जिसके घर पे अगर हम कोई अतिथि या गेस्ट बन के गए और उनका, उन लोग ने हमें हँसी से, खुशी से उस स्वागत नहीं किया, हमारी हॉस्पिटलिटी, तो वहाँ पे चाहे कितने भी धनवान हो, चाहे उनके घर में सोने की वर्षा ही क्यों ना हो रही हो, ऐसे घर में हमें नहीं जाना चाहिए। अपना मान सम्मान जहाँ पे प्राप्त ना हो हमें वहाँ नहीं जाना चाहिए। फिर पांचवा दोहा है तिरुवल्लुवर का, उचित समय की वृष्टि से जीवित है संसार, मानी जाती है तभी वृष्टि अमृत की धार। वृष्टि मतलब वर्षा, रेन। उचित समय यानी कि जो सही समय, प्रॉपर राइट टाइम है। संसार मीन्स वर्ल्ड। वृष्टि अमृत मतलब कि बारिश, अमृत के समान बारिश जो होती है उसकी धार मतलब धारा। तो इसका पांचवें का अर्थ है सही समय पर वर्षा होने से ही यह संसार जीवित जीवन पाता है। उसी प्रकार वर्षा को अमृत के समान माना गया है। अमृत मतलब जो जीवनदायिनी शक्ति होती है, जिसमें जो जीवित कर सकता है लोगों को, मृत व्यक्ति को भी। तो सही समय पर वर्षा, सही समय पर वर्षा होने पर यह संसार जीवन पाता है। उसी वर्षा को अमृत के समान माना गया है, जो समय पर होकर अन्न को, यानी कि जो अनाज, कृषि फसल होती है, ग्रेन होती है, उसको उपजाने में सहायक होता है। तिरुवल्लुवर जी मानते हैं कि सही समय पर दी गई सहायता ही जीवनदायिनी होती है। यानी जिस समय परिस्थिति सहायता की हो, हमें उसी समय सहायक बनना चाहिए, तो वो सहायता जो है अमृत के समान हो जाती है, उससे आदमी पुनर्जीवित हो उठता है।
फिर अगला है, हमने अनुसंधान से जितने पाए तत्व, उनमें कोई सत्य सम पाता नहीं महत्व। तो इसका अर्थ है कि बहुत सी खोज की गई और उस सब का एक ही निष्कर्ष यानी कि कंक्लूजन निकला कि सत्य के समान श्रेष्ठ मतलब बड़ा कुछ भी नहीं है। खोज में पाए गए सभी तत्वों में महत्वपूर्ण सत्य ही है। मतलब सत्य यानी वास्तविकता, रियलिटी जो है सत्य। वैसे तो भागवतिक दृष्टि से कहा जाए तो सत्य सिर्फ ईश्वर है, चाहे कितनी भी खोज रिसर्च कर ली जाए उन सब का मूल जो है एक ही तत्व है, ईश्वर, जिसने इस सारी सृष्टि की रचना की है और उसके कण कण में समाया हुआ है। फिर सेवेंथ वाला है, विद्याधन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन। यानी विद्या यानी कि अपना ज्ञान है रूपी धन, ट्रेजर, उद्यम मतलब मेहनत, परिश्रम, उसके बिना जो पावे, बिना डुला बिना डुलाए मतलब हिलाना, शेक किए बिना, बताओ पंखा यानी जो हाथ का हैंड फैन होता है उसकी हवा, पौन मतलब होता है हवा, कैसे हमें प्राप्त हो सकती है। तो इसका अर्थ है, इस दोहे में परिश्रम के महत्व को एक सुंदर उदाहरण द्वारा समझाया गया है। जिस प्रकार बिना मेहनत के अर्थात बिना हाथ हिलाए हाथ के पंखे से हवा नहीं मिलती, उसी प्रकार विद्या रूपी धन भी बिना परिश्रम के प्राप्त नहीं होता है। फिर है, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रस्सी आवत जात ते सिल पर परत निशान। सिल यानी पत्थर। तो ये अभ्यास के महत्व को इस दोहे में समझाया गया है। इसका तात्पर्य है कि बार बार अभ्यास करने से मूर्ख व्यक्ति भी ज्ञानी बन सकता है। जैसे कुएँ की जगत पर रस्सी के रगड़ने रगड़ खाने से ईंट या पत्थर जैसी सख्त चीज पर भी निशान पड़ जाते हैं। अतः अभ्यास द्वारा ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए। तो इसका मतलब यह है कि बार बार अभ्यास करने से कोई मूर्ख व्यक्ति है नहीं कि स्लो माइंड है, जिसका माइंड शार्प नहीं है, वह भी ज्ञान अर्जित कर सकता है अगर बार बार अभ्यास यानी प्रैक्टिस और करता रहे तो। जैसे कि कुएँ, जो कुएँ से पानी भरते हैं ना बाल्टी डाल करके बकेट नीचे, तो वो जो यहाँ पे एक पत्थर है जहाँ पे जैसे ग्रिल से रस्सी नीचे जाती है, तो उसमें बार बार रगड़ खाने से जो होता है उस पत्थर पे निशान बन जाता है। तो जब पत्थर जैसी निर्जीव चीज पर निशान बन सकता है अभ्यास करने से, बार बार रगड़ने से, तो फिर कोई मूर्ख व्यक्ति बार बार प्रैक्टिस करे, अभ्यास करे, तो वो ज्ञान कैसे नहीं अर्जित होगा, उसे भी ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है।
तो बच्चों, ये थे दोहे और उसके अर्थ। आप इसे पढ़िए, समझिए। हम इसके वर्ड मीनिंग भी देख लेते हैं एक बार। जैसे इस दोहों में जो कठिन शब्द आए हैं ना, जैसे काल का अर्थ होता है कल, मीन्स टुमारो, और वैसे काल का मीनिंग एक टाइम भी होता है। परलय मतलब प्रलय होना, अंत होना, एंड होना सृष्टि का। खोए मतलब खो देना या टू लॉस। औरन मतलब दूसरों को, अदर्स। मुखिया मतलब हेड, प्रधान। सकल मीन्स सभी, ऑल, एवरीवन। विवेक का अर्थ होता है सही गलत का निर्णय, जजमेंट देने वाला। हिय मीन्स हृदय, हार्ट। हर्षय मतलब प्रसन्न होना, हैप्पी होना। नैनन मीन्स नेत्रों में, in the eyes. Kanchan means होता है गोल्ड, सोना। मेह मीन्स होता है रेन, वर्षा, वर्षा। जीवित मतलब जिंदा, लिविंग बीइंग। अमृत मतलब प्राणदायिनी सुधा, जो अमृत ऊपर अंतरिक्ष से वर्षा होती है अमृत की। अनुसंधान मतलब खोजबीन, रिसर्च। तत्व मतलब मूल बात, एसेंस। सम मतलब समान, इक्वल। महत्व मतलब बड़प्पन या इम्पोर्टेंस। उद्यम मतलब एफर्ट, प्रयत्न। पवन मतलब हवा या विंड, पवन। जड़मत मतलब मूर्ख। Of low of low of intelligent मतलब बहुत कम दिमाग का, बहुत ही कम लेस नॉलेज वाला। सुजान मतलब जानकार, वाइस, होशियार। सिल मतलब होता है स्टोन, पत्थर। निशान मतलब चिन्ह या मार्क। तो ये दोहों में आए हुए कुछ कठिन शब्द थे, तो आप इसके द्वारा भी दोहों को अच्छे से समझ सकते हैं और इससे प्रेरणा लीजिए और कुछ सीख लीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.